हेलो अर्वान कैसे हैं आप लोग होग आप लोग सब बहुत स्ट्रोंग और बहुत पॉजिटिव होंगे हमेशा की तरह आज रेसिपी मैं आप लोगों के लेकर आई हूँ वह एक नवरात्रे स्पेशल रेसिपी है जी हां आज हम बनाएंगे किनुआ पुलाव और हमें से नवरात्रे में हम किनुआ भी खा सकते हैं जी हां किनुआ एक ग्लूटन फ्री सीड है एक एडिबल सीड है जिसे हम नवरात्रे में भी खा सकते हैं और यह सेम फैमिली है जिससे अमरेंथ यानि की जो राजगिरा हम कहते हैं तो वह सेम फैमिली को किनुआ भी बिलॉंग कर इसलिए हम इसे बहुत असानी से नवरात्रों में खा सकते हैं तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी के लिए मैंने कौन कौन से इंग्रीडियन्स यूज किये हैं इस रेसिपी के लिए सबसे पहले मैंने लिया है किनुआ और उसे मैंने बॉल कर लिया है इसके साथ ही मैंने घी पेपर, जीरा और सूखी लाल मर्च और साथ में थोड़े से पंकिन सीद्स भी लिये हैं तो यहां सबसे पहले पैन में मैंने थोड़ा सा ओयल लिया है यह हाफ टी स्पून ओयल है जिसे मैंने स्प्रेट कर लिया है और इसके उपर अब मैं रख दूंगी घीया के स्लाइस ज तो यहां सारे स्लाइस मैंने पैन में रख दिये थे और इनको मैं टर्न कर रही हूं हलका हलका इने हमें रोस्ट करना है जब यह एक साइट से रोस्ट हो जाएंगे तो मैं आप देख सकते हैं कि सारी जो है अच्छी तरह एक साइट से रोस्ट हो रहे हैं तो यहां मैं हलका कई निर्काइब कर दिया है कि आघ्रण कर दिया है सोटर गिया जो हसंधिया तब से रीजैण कर रहीक है आट्रड़ा कर रही हों जानल अब भी खिल सकते हैं अबिअ मैंने नॉर्मल बैन पे भी खीजेशिव मध अलों ने से लिएकमा घर खूड़िया तो यहां रेचली पाउडर भी मैंने स्प्रिंकल कर दिया है और देख सकते हैं हमके हमारे जो स्लाइसे वो अच्छी तरह ग्रिल हो गए हैं तो बस इतना ही हमें ग्रिल करना है बहुत थोड़ा सा ओल यहां यूज हुआ है यह बहुत दिलिशिस लगता है अन टॉप अफ किनुवा तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं हमारा किनुवा पुलाओ तो यहां पैन में सबसे पहले ऑईल मैंने डाला आप घी भी डाल सकते हैं और उसमें मैंने आड़ किया है जीरा साथ में सुखी लाल मिर्च मैंने हम हलका सा रोस्ट होने देंगे साथ में मैंने डाल दिया है गाजर तो यहां क्यूंकि मैं नवरात्रे के लिए बना रही हूं इसलिए मैंने यहां गाजर एड़ की है बट आप नॉर्मल देज में जब आप किनुवा पुलाओ खाना चाहें तो आप यॉर चॉइस और साथ हो जाएं तो यहां तू से त्री विनिट्स हो गए है और मैंने लिए टा लिया है पैन का और गाजर हमारी सॉफ्ट हो गई है हमें बहुत सॉफ्ट नहीं करना है we still have to keep them a little crunchy तो बस इस टेज पे गाजर हमारी जितनी सॉफ्ट होनी चाहिए थी खाने के हिसाब से उतनी हो चुकी है यहां मैं एड करूंगी स्पाइस थोड़ा सा सॉल्ट उसके साथ ही मैं एड कर दूंगी थोड़ा सा ब्लाक पेपर और अब मैं इसमें एड कर रही हूं हमारा बॉयल्ट किनुवा तो यहां मैंने किनुवा एड कर दिया है इसे हम अच्छी तरह कर लेंगे mix और जैसे मैंने आपको बिताया जब आप नॉर्मल डेज में किनुवा पुलाव बनाएं तो आप उसमें यौर चॉइस औफ वेजिटेबल्स आड कर सकते हैं यह पुलाव खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है तो यहां हमारा किनुवा पुलाव रेडी है इसे मैं सर्फ कर रही हूँ तो मैंने यह बोल में किनुवा पुलाव दाल लिया है और अब इनके उपर मैं जो हमने स्लाइसे गीए के ग्रिल किये थे उनको फ्लेस कर रही हूँ तो ऐसे देखने में किनुवा पुलाव बहुत ही टेम्टिंग लगता है तो यह हमारा पुलाव बलकुल रेडी है तो बी सर्फ एंड टो बी एटन और लास्ट में इसके ऊपर मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ कुछ पंकिन सीट्स आप इसके ऊपर थोरे से आलमंस या कैश्यूस भी रोस्ट करके डाल सकते हैं किनुआ पलाव बलकुल रेडी है तो इट इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइक कीजिए दूरिंग दे नवरात्रे फास और नॉर्मली भी आप इसे ट्राइक कर सकते हैं मेरे रेसिपी यदि आपको अच्छी लगे तो दो लाइक शेर और सब्सक्राइब तो मुझे जरूर बताएं कि आप और कैसी रेसिपी देखना चाहेंगे और ये रेसिपी आपको कैसी लगी